Bharat Jodo Nyay Yatra को Manipur से मंजूरी नहीं, यात्रा की शुरुआत यहीं से होनी है। Congress अध्यक्ष बोले सीएम को नहीं मना पाए। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। Congress की 14 जनवरी से शुरू हो रही Bharat Jodo Nyay Yatra को Manipur सरकार ने मंजूरी नहीं दी है। इस यात्रा की शुरुआत यहीं से होनी है। आज 10 जनवरी को राज्य के Congress चीफ केशम मेघचंद्रा ने सीएम एन बीरेन से मुलाकात की और उनसे इस यात्रा की अनुमति देने की गुजारिश की है, लेकिन मुख्यमंत्री नहीं माने हैं। Congress की 14 जनवरी से शुरू हो रही Bharat Jodo Nyay Yatra को Manipur सरकार ने मंजूरी नहीं दी है। इस यात्रा की शुरुआत यहीं से होनी थी। आज 10 जनवरी को राज्य के Congress चीफ केशम मेघचंद्रा ने सीएम एन बीरेन से मुलाकात की और उनसे इस यात्रा की अनुमति देने की गुजारिश की, लेकिन मुख्यमंत्री नहीं माने हैं। केशव ने मीडिया को बताया है कि उन्होंने सीएम को मनाने की कोशिश की, लेकिन वे नहीं मना पाए। इससे पहले सीएम बीरेन सिंह ने मंगलवार 9 जनवरी को कहा था कि Congress की Bharat Jodo Nyay Yatra को अनुमति देने पर सक्रियता से विचार चल रहा है। सुरक्षा एजेंसियों से रिपोर्ट से मिलने के बाद इस पर फैसला लिया जाएगा। तब वेणुगोपाल ने कहा था कि ये राजनीतिक यात्रा नहीं है, इसीलिए सरकार को इसका राजनीतिकरण नहीं करना चाहिए। यात्रा का मकसद अशांत Manipur के लोगों को घाव को भरना और नफरत खत्म करके प्रेम का संदेश फैलाना है। दिल्ली में Congress ने जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश और केसी वेणुगोपाल ने इस यात्रा का रोड मैप और पैम्पलेट जारी किए हैं। Congress सांसद राहुल गांधी 14 जनवरी से Bharat Jodo Nyay Yatra शुरू करेंगे। यह यात्रा Manipur से शुरू होकर 20 मार्च को मुंबई में खत्म होगी। लोकसभा चुनाव से करीब 4 महीने पहले होने वाली यह यात्रा 14 राज्यों और 85 जिलों में कवर होगी। इस दौरान राहुल पैदल और बस से 6200 किलोमीटर से ज्यादा की दूरी तय करेंगे। Congress महासचिव केसी वेणुगोपाल और जयराम रमेश ने 27 दिसंबर को पार्टी हेडक्वार्टर में मीडिया को भारत न्याय यात्रा की जानकारी दी थी। पार्टी नेताओं ने बताया है कि Congress भारत जोड़ो यात्रा के बाद भारत न्याय यात्रा करेगी। यह Manipur से शुरू होकर नागालैंड, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात होते हुए महाराष्ट्र में समाप्त होगी। वेणुगोपाल ने कहा था कि पार्टी अध्यक्ष खड़गे इस यात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे। Bharat Jodo Nyay Yatra का मकसद आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक न्याय है। इस यात्रा में राहुल युवाओं, महिलाओं और हाशियों पर पड़े लोगों से मुलाकात करेंगे। इस यात्रा से ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा जाएगा। यात्रा में कुछ छोटे हिस्सों को रुक रुक कर पैदल भी कवर किया जाएगा। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिज़ाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.